तो कैसे हो मेरे घुमकर दोस्तों दोस्तों कश्मीर ना सिर्फ हिंदुस्तान में बल्किए दुनिया भर में अपनी खुद्सूरती के लिए जाना जाता है और कश्मीर को तो हम धर्ती का स्वत भी कहते हैं और यहां की सबसे पॉपुलर जगा है शिरी नगर तो आज इस सब्सक्राइब कीजिए ट्रैवल लाइक प्रो यूड्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा ताके हमारे ट्रैवल वीडियोज ट्रैवल टिप्स एंड ट्रिक्स आप तक पहुंच सकें बिना किसी रुकावट के तो चलिए शुरू करते हैं नमबर ए बोट मार्केट और बोट राइट का मज़ा ले सकते हैं श्री नगर आने वाले टूरिस्ट डल्ज हील की हाउस बोट में रहना ही सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं नमबर दो पे है मुगल गार्डन मुगल सामराजी के समय में फार्सी आर्किटेक्चर के आधार पर कई बाग बगीचे बनाए गए थे इधी को मुगल गार्डन का नाम दिया जाता है श्री नगर के मुगल गार्डन में आप देख सकते हैं निशाद बाग, शारिमाल बाग, चश्म शाही, परी महल, अचबल और वेरिनाग गार्डन नमबर तीन पे है हजरत बल कश्मीर घाटी में मुसलिम धर्म का सबसे पवित्र स्थल माना जाने वाला स्थान है हजरत बल दुनिया भर से मुसलिम धर्म को मानने वाली लोग यहां सिर्फ हजरत बल के दर्शन करने के लिए श्री नगर आते हैं नमबर चार पे है टूलिप गार्डन दोस्तो अगर आप अप्रेल से जून के बीच में श्री नगर घूमने जा रहे हैं तो टूलिप गार्डन जरूर जाईएगा यहां बहुत ही बड़े पैमाने पर आपको टूलिप फ्लावर्स के फार्म्स देखने को मिलेंगे जो आपका दिल जीत लेंगे दोस्तो डल जील में एक छोटा सा टापू बना है जिसका नाम है चार चिनार जब आप शिरी नगर में शिकारा नाव की सवारी पर निकलें तो यहां चिनार के रंगीन पेड़ देखना बिलकुल न भूलें यह चिनार के पेड़ अक्टूबर से नवंबर के समय में सबसे ज़्यादा सुन्दर दिखते हैं दोस्तो अगर आपको ट्रैकिंग पसंद है तो ट्रैकिंग पसंद है तो ट्रैक आपको जरूर जाना चाहिए यह ट्रैक थोड़ा मुश्किल जरूर है पर यहां के नजारे देखकर आप ट्रैकिंग की सारी ठकान भूल जाएंगे दोस्तो शिरी नगर का फ्लोटिंग मार्केट अपने अनोखे बजार के लिए जाना जाता है यहां लोग शिकारा नाओ में सवार होकर पूरा बजार लगाते हैं और यहां आपको देखने को मिलेंगे फल, सबजी, फूल और ऐसे कई मसाले और अन्य चीजे जो कश्मीर में बहुत मशूर हैं पर यह हदबुत नजारा देखने के लिए आपको सुबह पांच बजे यहां पहुँचना पड़ेगा नमबर आठ पर है शंक्राचारे टेंपल समुद्र तल से ग्यारा सो फीट की उचाई पर बना है शंक्राचारे मंदिर ऐसा माना जाता है कि यह मंदिर कश्मीर घाटी का सबसे पुराना मंदिर है और इतने पुराने समय पर इस मंदिर को इतनी उचाई पर बनाना यह किसी चमतकार से कम नहीं है नमबर नौ पर है युसमार्ग शिरी नगर से 50 किलो मीटर दूर युसमार्ग एक बेहत खुबसूरत हिल स्टेशन है और खास बात यह है कि यहाँ जादा टूरिस्ट भी नहीं आते हैं तो आपको यहाँ खुबसूरत वादियों के साथ एक शान्त और सुकून भरा वातावरण मिलेगा तो दोस्तों यह थी ऐसी कुछ जगा शिरी नगर कश्मीर में जो आपको जरूर घूमनी चाहिए अगर आप शिरी नगर में और घूमने लाइक जगर के बारे में जानते हैं तो हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा हमें इंतिजार रहेगा आपके कॉमेंट्स पढ़ने का और जाते जाते इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में